Hello everyone, welcome back. As you all know, we are preparing for Super TET and मैंने कुछ टॉपिक शेयर किए थे आप लोगों के साथ जो हम लोग Super TET के लिए प्रिपेयर करेंगे। तो जिनमें से कुछ टॉपिक्स हैं Educational Psychology, shiksha manovigyan, वृद्धि विकास, growth and development, hereditary and environment, आनुवांशिकता और वातावरण, स्पेशल चाइल्ड, दिव्यांग बालक जिनको हम विशिष्ट बालक भी कहते हैं, इंडिविजुअल डिफरेंसेस, वैयक्तिक भिन्नता और कुछ सिद्धांत हैं जिससे हमारे हमेशा क्वेश्चन आते ही आते हैं which are most important for your all exams. तो हमने कुछ कवर किया है, जैसा कि हमने manovigyan से रिलेटेड टॉपिक्स पढ़ लिए हैं, तो हम लोग कुछ क्विक रिवीजन करते हैं, जिनमें पहला है manovigyan. manovigyan की डेफिनेशन क्या है? manovigyan को हम कहते हैं, सॉरी, manovigyan को हम कहते हैं आत्मा का विज्ञान, psycho and logos, study of soul जिसको कहते हैं। दूसरा कुछ हमने ये बताया था कि कौन-कौन सी दो शाखाएं हैं। दो शाखाएं हैं इसकी, एक नॉर्मल साइकोलॉजी, एक एबनॉर्मल साइकोलॉजी। नॉर्मल साइकोलॉजी में हम मनुष्य पशु के सभी व्यवहारों का अध्ययन करते हैं। एबनॉर्मल साइकोलॉजी में हम मनुष्य की कुछ अस्वस्थ अवस्थाओं का अध्ययन करते हैं। सेकंड क्या है कि इसमें कौन-कौन सी शाखाएं हैं। नॉर्मल की दो अलग शाखाएं हैं और एबनॉर्मल की अलग शाखाएं हैं। नॉर्मल साइकोलॉजी में आपका आता है इंडिविजुअल और ग्रुप, और सेकंड आता है आपका सोशल और अप्लाइड। इसी तरह आपका एबनॉर्मल में आता है वैयक्तिक या इंडिविजुअल, सामूहिक या group. This is not very important, हमें इसमें डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। बस हमें यहाँ पे shiksha manovigyan समझना है कि shiksha manovigyan किस शाखा का पार्ट है, जो कि आपका व्यवहारिक या अप्लाइड शाखा का पार्ट है, जो हम अपने बिफोर वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। तो ये देखते हैं हम यहाँ पे shiksha manovigyan. shiksha manovigyan किस, कौन सी manovigyan की शाखा है? व्यवहारिक manovigyan की शाखा है। shiksha manovigyan के अंतर्गत हम अध्ययन क्या करते हैं? शिक्षार्थी के व्यवहार के विभिन्न दृष्टिकोणों का अध्ययन करते हैं। मतलब शिक्षार्थी जो है उसके व्यवहार के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करते हैं। विभिन्न पहलुओं में आपके आ जाएगा सामाजिक, सांस्कृतिक, मनोवैज्ञानिक पहलू, और ये सारे पहलू में हम शिक्षार्थी का अध्ययन करते हैं। इसी तरह से उद्देश्य क्या है? shiksha manovigyan का उद्देश्य है बालक का सर्वांगीण विकास करना और शैक्षिक समस्याओं को हल करने में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रयोग करना। ये दो हमारे क्या हैं, उद्देश्य हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब shiksha manovigyan, जैसा कि हमने ये पढ़ा था कि manovigyan के कंसेप्ट हम पढ़ चुके हैं, कई सारे मनो साइकोलॉजिस्ट ने अलग-अलग आपके manovigyan के कंसेप्ट दिए हैं, जिसमें स्टडी ऑफ सोल है, स्टडी ऑफ माइंड है, स्टडी ऑफ कॉन्शियसनेस है एंड स्टडी ऑफ बिहेवियर है। तो जो प्रेजेंट टाइम में चल रहा है that is study of behaviour, जिसको हम कहते हैं व्यवहार का विज्ञान। और जो चेतना का विज्ञान है, यहाँ से हमारा जो साइकोलॉजी है वो फिलॉसफी से अलग हो गया था और आत्मा का विज्ञान और मन का विज्ञान जो है, यहाँ तक हमारा जो मनोविज्ञान है वो फिलॉसफी का ही एक पार्ट था। तो ये हो गया हमारा मनोविज्ञान। कुछ डेफिनेशंस हैं, कुछ कंसेप्ट हैं जो आते हैं मनोविज्ञान में, जैसा कि पहली प्रथम मनोविज्ञानशाला किसने स्थापित की थी, विलियम वुंट ने की थी, लिप्जिंग में की थी, 1879 में की थी। प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी बुक किसकी है, विलियम जेम्स की है, 1890 में इन्होंने प्रकाशित की थी। फंक्शनलिज्म किसका कंसेप्ट है या फंक्शनलिज्म की व्यवस्था किसने दी थी, तो ये भी विलियम जेम्स ने दी थी। मनोविश्लेषणवाद कौन है, सिगमंड फ्रॉयड है। आउटलाइन साइकोलॉजी बुक किसकी है, मैकडूगल की है। मैकडूगल जिन्होंने संवेगों की बात की है, जिन्होंने मूल प्रवृत्तियों की बात की है, इन्होंने 14 मूल प्रवृत्तियां दी हैं, बेसिक इंस्टिंक्ट की बात की है, 14 बेसिक इंस्टिंक्ट, और इन्होंने इमोशंस की बात की है, इसलिए इन्होंने चेतना शब्द की क्या की है, निंदा की है। तो कुछ डेफिनेशंस भी हमने की है मनोविज्ञान की, जैसा कि वुडवर्थ ने क्या कहा है, वातावरण में होने वाले मानव व्यवहारों का अध्ययन। मैकडूगल ने क्या कहा है, व्यवहार का विज्ञान। स्किनर ने क्या कहा है, अनुभव का विज्ञान। वॉटसन ने क्या कहा है, व्यवहार का शुद्ध निश्चित सकारात्मक विज्ञान। क्रो एंड क्रो ने क्या कहा है, मनोविज्ञान मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन है। विलियम वुंट ने क्या कहा है, मनोविज्ञान को चेतन अनुभूति का विज्ञान कहा है। तो ये परिभाषाएं आपको बुक में इस तरह से नहीं मिलेंगी, ये मैंने आप, आप लोगों के लिए ईजीएस्ट फॉर्म में बनाई हुई हैं, तो आप लोगों को इसमें से केवल की पॉइंट्स ही याद करने की ज़रूरत है। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं shiksha manovigyan. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है shiksha manovigyan. और shiksha manovigyan क्या है, कैसे इसकी उत्पत्ति हुई है और इसकी डेफिनेशन क्या क्या है, किसने इसको किस तरह से परिभाषित किया है, ये हम पढ़ेंगे। तो shiksha manovigyan का सर्वप्रथम शब्द का प्रयोग किया है रुडोल्फ गोकल ने। रुडोल्फ गोकल एक मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने सर्वप्रथम <clears throat> सॉरी shiksha manovigyan का प्रयोग किया है। विलियम जेम्स ऐसे हैं, जैसा मैं पहले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिन्होंने मनोविज्ञान को एक अलग शाखा के रूप में प्रस्तुत किया, जिन्होंने फिलॉसफी से साइकोलॉजी को अलग किया। साइकोलॉजी को एक अलग ब्रांच बनाने का श्रेय किसको जाता है, विलियम जेम्स को जाता है। सेकंड क्या है कि विलियम जेम्स जो है वो अमेरिका में मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं। अमेरिका में जो साइकोलॉजी फादर ऑफ साइकोलॉजी कहे जाते हैं वो विलियम जेम्स ही हैं। हमारे यहाँ कौन है, विलियम वुंट को कहा जाता है, और अमेरिका में कौन है, विलियम जेम्स को कहा जाता है।
अब मनोविज्ञान की शाखा के रूप में shiksha manovigyan की उत्पत्ति 1900 में मानी जाती है। तो जो shiksha manovigyan है, shiksha manovigyan की को एक अलग शाखा के रूप में 1900 में माना गया, जो कि मनोविज्ञान की एक शाखा के रूप में जिसको माना गया। और फिर आपको यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी दोनों वर्जन में दिखाई देगा, ट्रांसलेटेड फॉर्म में है इंग्लिश और हिंदी बोथ, तो जिसको स्क्रीनशॉट लेना है वो ले सकता है। अब हम चलते हैं shiksha manovigyan की परिभाषाओं पे। तो पहले आते हैं रूसो। रूसो के अनुसार रूसो ने अपनी डेफिनेशन एक अलग तरीके से दी है। इन्होंने बताया है कि बालक एक पुस्तक के समान है जिसका अध्ययन प्रत्येक अध्यापक को करना चाहिए। इन्होंने कहा है क्योंकि shiksha manovigyan का तात्पर्य क्या है, बालक के सर्वांगीण विकास से संबंधित है shiksha manovigyan, कि बालक के जो संपूर्ण दृष्टिकोण है, सर्वांगीण दृष्टिकोण है, उससे अध्ययन करना shiksha manovigyan का तात्पर्य है। इसलिए रूसो ने कहा है कि बालक को हमें एक पुस्तक के समान देखना चाहिए, यानी जैसे आप किसी पुस्तक को एक एक पेज उसका पढ़ते हैं, उसका प्रीफेस पढ़ते हैं, उसका कंक्लूजन पढ़ते हैं, वैसे ही हमें बालक को भी पढ़ना चाहिए, बालक का भी अध्ययन करना चाहिए। ये रूसो ने कहा है, रूसो के अनुसार ऐसा है। फिर दूसरे मनोवैज्ञानिक आते हैं हमारे क्रो एंड क्रो। shiksha manovigyan जन्म से वृद्धावस्था तक का एक व्यक्ति के सीखने के अनुभवों का वर्णन और व्याख्या करता है। क्रो एंड क्रो ने क्या कहा है, साधारण भाषा में हम समझते हैं। इन्होंने क्या कहा है कि जन्म से लेके, जन्म से वृद्धावस्था तक जो भी हम सीख रहे हैं, सॉरी, जन्म से वृद्धावस्था तक जो भी हम सीख रहे हैं और जो भी हमारे अनुभव हैं, उसका वर्णन करना ही क्या कहलाता है, shiksha manovigyan कहलाता है। यानी क्रो एंड क्रो के अनुसार क्या हुआ कि जन्म से वृद्धावस्था तक जो भी व्यक्ति सीख रहा है, जो भी व्यक्ति के अनुभव हैं, उनका वर्णन और उनकी व्याख्या करना ही क्या कहलाता है, shiksha manovigyan कहलाता है। अब नेक्स्ट आते हैं फ्रॉबेल ने क्या कहा है। फ्रॉबेल के अनुसार शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक बालक अपनी जन्मजात शक्तियों को विकसित करता है। फ्रॉबेल ने क्या कहा है कि एक प्रोसेस है, education is a process by which a child develop his innate power, यानी कि बालक कुछ जन्मजात अपनी शक्तियाँ, कुछ जन्मजात चीज़ें लेके पैदा होता है और शिक्षा के द्वारा वो उनका क्या करता है, विकास करता है। तो ये फ्रॉबेल ने परिभाषा दी है। अब नेक्स्ट आते हैं हम शिक्षा की कुछ अन्य परिभाषाएं दी गई हैं जो कि आप देख रहे हैं गांधी जी और विवेकानंद द्वारा दी गई हैं, जो बहुत महत्वपूर्ण है आपके Super TET के एग्ज़ाम के लिए।
इन गांधी जी ने क्या कहा है? गांधी जी के अनुसार शिक्षा से मेरा तात्पर्य बालक व मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा का पूर्ण विकास से है। मतलब गांधी जी के अनुसार शिक्षा का तात्पर्य क्या है कि शारीरिक रूप से भी विकास हो, मानसिक रूप से भी विकास हो और आत्मिक रूप से भी विकास हो। पूर्ण विकास की बात की, whole development of child's body, mind and soul, तीनों की विकास की बात किसने की है? गांधी जी ने बात की है कि फिजिकल हो, कॉग्निटिवली हो यानी माइंड हो और सोल। पीसीएस की बात किसने की है? गांधी जी ने की है। साइकोलॉजिकल, कॉग्निटिवली और सोलफुल, तीनों तरह से बालक का विकास हो। नेक्स्ट डेफिनेशन है विवेकानंद की, जिन्होंने कहा है कि मनुष्य की पूर्व निहित पूर्णता का विकास करना ही शिक्षा है। पूर्व निहित पूर्णता का तात्पर्य ये होता है कि उसके अंदर जो चीज़ें पहले से हैं उनका पूरी तरह से विकास करना। जैसे बच्चे में कोई क्वालिटी है, अंतर्निहित है, वो पहले से है, लेकिन जब तक आप उसको विकास उसका नहीं करेंगे, उसको विकसित नहीं करेंगे, तो वो किसी के सामने प्रस्तुत नहीं होगी। इसलिए विवेकानंद का कथन है कि मनुष्य की पूर्व निहित पूर्णता का विकास करना ही शिक्षा है। अतः ये सारी हो गई हमारी शिक्षा की परिभाषाएं हो गई हैं। जैसे कि रूसो ने क्या कहा है, रूसो के अनुसार रूसो ने क्या कहा है, पुस्तक की बात कर दी है कि बालक एक पुस्तक के समान है जिसका अध्ययन प्रत्येक अध्यापक को करना चाहिए। इसी प्रकार क्रो एंड क्रो ने क्या कहा है, क्रो एंड क्रो ने कह दिया है जन्म से लेके वृद्धावस्था तक जो भी हमारा अनुभव और सीखना है उसका वर्णन और व्याख्या करना शिक्षा है। फ्रॉबेल ने क्या कह दिया है, फ्रॉबेल ने कहा है जो हमारे, जो हम जन्मजात शक्तियाँ लेके पैदा होते हैं उनका विकास करना ही क्या है, शिक्षा है। इसी तरह से कुछ गांधी जी ने क्या कहा है, गांधी जी ने कहा है फिजिकल, गांधी जी ने कहा है फिजिकल, साइकोलॉजिकल मान लीजिए आप मस्तिष्क को, और आत्मा सोल, इसको आप कॉग्निटिव भी कहते हैं, इसका पूर्ण विकास करना ही शिक्षा है। विवेकानंद के अनुसार क्या है कि मनुष्य की पूर्व निहित पूर्णता का विकास करना ही शिक्षा है। ये हमारा आज shiksha manovigyan का पूरा टॉपिक कंप्लीट होता है और इसके आगे हम कुछ इससे टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन कराएंगे। कुछ ऑलमोस्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे जो आपके एग्ज़ाम से के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। सो थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, समझ में आया, अच्छा लगा तो please subscribe and like and share करना मत भूलिएगा। Please, this is regard for me. Thank you.